हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर मलाई की स्पेशल शाही सब्जी। तो आपने ये सब्ज़ी होटल में या रेस्टोरेंट में खाई होगी, लेकिन आप अब इसे घर पे भी बना सकते हैं एकदम आसान तरीके से। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे ग्रेवी। तो मैंने एक कढ़ाई के अंदर एक चम्मच ऑयल डाला है। इसमें चौथाई चम्मच जीरा डालने के बाद दो रफली हमने प्याज को इस तरह से कट कर लिया है। मीडियम साइज़ का प्याज है और इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये थोड़ा सा ये पिंक पिंक कलर का हो जाए तब तक सिकाई करते रहना है। अब इसमें दो हरी मिर्च डाली है और इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर जो हमने इस तरह से काट के डाले हैं फ्रेंड। और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, इसे मिक्स करना है एक दो मिनट के लिए। अब इसमें आधी छोटी चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे। और ये लाल मिर्च डालने से जो ग्रेवी बनाते हैं वो बड़ी अच्छी भी बनती है और टेस्टी भी बनती है। तो इसे इस तरह से लगातार चलाते रहना है फ्रेंड्स। और अब इसको हम कवर करके रख देंगे। अब इसमें जो हमने मटर ली थी उनको भी बॉईल करना है। तो ये पानी में उबाल आ चुका है, इसमें मटर डाल दिए हमने, वो भी बॉईल हो रही है। और इसमें हमने सात आठ एक बादाम डाले हैं, आप इसमें काजू भी डाल सकते हैं। और इसे मिक्स करिए और इसे एक दो मिनट के लिए सिकने के लिए हम रख देंगे फ्रेंड्स कि ये सारी सब्जियां सॉफ्ट हो जाए फ्रेंड्स। और ये देखिए सारी सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और इसे ठंडा होने के लिए अब हम रख देंगे फ्रेंड्स। ये ठंडे होने के बाद इसे पीसना है। और ये मटर भी अच्छे से बॉईल हो चुकी है फ्रेंड्स। ये देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुकी है और इसे गैस ऑफ कर देंगे और इसको छलनी में निकाल के, और ये जो बर्फ़ का पानी है इसमें हम ये मटर डाल देंगे। इससे क्या है कि मटर का कलर चेंज नहीं होगा, जो ये ग्रीन कलर है वैसा ही दिखेगा और मटर का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। अब हमने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल डाला है, इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाला है। जीरा चटकने के बाद चुटकी भर हींग डालेंगे, क्योंकि हम शाही सब्जी बना रहे हैं इसलिए मैंने थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा ही डाला है। और इसमें चुटकी भर हमने हल्दी डाल ली है। इससे क्या है कि जो ग्रेवी डालेंगे तो ये ऑयल है ये उछल के बाहर नहीं आएगा फ्रेंड्स। और हमने सारी ग्रेवी इसमें डाल दी है, ये देखिए इस तरह से। तो इसे लगातार हमें कम से कम तीन चार मिनट तक चलाते रहना है कि ये ग्रेवी की थोड़ी सी सिकाई हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड इस तरह से लगातार हमने जो चम्मच से है इस तरह से ग्रेवी को चलाते रहना है। ये देखिए इस तरह से। अब इसमें मसाला ऐड करेंगे। तो इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। और इसमें आधी छोटी चम्मच हमने धनिया पाउडर डाला है। बस एक बार हमें इतना ही मसाला डालना है और मिक्स करना है इस तरह से कि मसालों की भी सिकाई अच्छे से हो जाए। तो ये दो तीन मिनट के लिए चलाते रहना है। और अब इसे ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें हम डालेंगे चीनी। तो मैंने दो छोटी चम्मच चीनी डाली है। इस ये जो मटर मलाई की सब्ज़ी है इसमें चीनी डालेंगे तभी ये टेस्टी बनेगी मीठी मीठी सब्ज़ी। तो आप इसे ज़रूर डाल के देखना, ये बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन आप प्लीज़ मेरे कहने से ये चीनी ज़रूर डाल के देखना कि आपके घर वालों को ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी। इसे कवर करके छोड़ देंगे दो मिनट के लिए और कढ़ाई ने अच्छे से ऑयल को छोड़ दिया है फ्रेंड्स। मसाले भी सिक के तैयार है। इसमें अब डालेंगे आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर और इसमें डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच, इसमें डालेंगे हम गरम मसाला। तो इससे थोड़ा चटपटा फ्लेवर आ जाएगा। तो इस अब इसे मिक्स करने के बाद हमने ली है दूध की मलाई। ये देखिए ये दूध की मलाई है और इसमें मैंने थोड़ा सा दूध भी डाला है। तो इससे ये सब्ज़ी हमारी मलाई मटर की सब्ज़ी बना रहे हैं। तो ये मिक्स करेंगे लगातार इस तरह से करछी से चलाते रहना है, नहीं तो मलाई की गुठलियाँ रह जाएगी तो सब्ज़ी अच्छी नहीं दिखेगी। और ये देखिए हमने सारी मलाई की जो गुठलियाँ हैं वो बिल्कुल भी नहीं रही है और मिक्स हो गया है। अब इसमें लास्ट में हम डाल देंगे मटर और मटर डालने के बाद इस तरह से लगातार चलाते रहना है एक दो मिनट के लिए फ्रेंड्स। इस तरह से देखिए कि ये अच्छे मटर जो ग्रेवी में अच्छे से मिल जाए फ्रेंड। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कच्चा धनिया। तो कच्चे धनिया का फ्लेवर ही अलग है फ्रेंड्स, इससे और ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। इसको कवर कर दो मिनट के लिए। कढ़ाई ने अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है, ग्रेवी ने भी ऑयल छोड़ दिया है। ये हमारी मलाई मटर की सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है टेस्टी सी फ्रेंड्स। तो आप इसे परांठे के साथ, चावल के साथ आप खा सकते हैं। ये बड़ी टेस्टी सब्ज़ी है फ्रेंड्स, आप घर पे ज़रूर ट्राई करके देखना। मैंने आपको ये जो रेसिपी बनाने के लिए मैंने पूरी कोशिश की आपको समझाने के लिए, तो भी आपको समझ नहीं आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक शेयर कमेंट करना। जो हमारे चैनल पे नए नए हैं तो वो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, bye bye.